दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Online Adda For Study YouTube channel पे। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं किसी भर्ती संबंधित कोई भी जानकारी होती है आप सभी को Online Adda For Study channel के माध्यम से दी जाती है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है TGT PGT, इसके अलावा LT grade को लेकर। साथ ही हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश के प्राथमिक और जूनियर स्कूलों के अंदर शिक्षकों के खाली पदों की संख्या के बारे में। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि जानकारी आप सभी को Online Adda For Study channel के माध्यम से रियल ऑथेंटिक सबसे पहले मिलती रहे। शुरुआत करते हैं सबसे पहली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है टीजीटी और पीजीटी 2022 के बारे में। TGT PGT को लेकर दो अपडेट आप सभी को देखने के लिए मिल रही हैं। पहले मैं आपको एक के बता, बारे में बताता हूं। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि TGT PGT 2022 के EXAM DATE को लेकर जब हाल ही में अभ्यर्थियों के माध्यम से चयन बोर्ड से मुलाकात की गई थी तो चयन बोर्ड के चेयरमैन के माध्यम से दावा किया गया था कि वो आने वाले 10 से 15 दिनों के अंदर जो भी फैसला लेते हैं, चाहे वो पदों की संख्या बढ़ाने को लेकर हो या फिर TGT PGT की EXAM DATE घोषित करने के बारे में, इसको लेकर वो आने वाले 10 से 15 दिनों के अंदर फैसला लेंगे और 10 से 15 दिनों के अंदर छात्रों को बता देंगे कि वो क्या करने वाले हैं, क्या दोबारा से पोर्टल को खोलेंगे या फिर इसके अलावा जो परीक्षा कराने को लेकर तैयारियां हैं वो कब तक देखने के लिए मिलेंगी और क्या बिना सदस्यों के भी चयन बोर्ड के माध्यम से TGT PGT की जो परीक्षा है वो हो सकती है। जब अभ्यर्थियों के माध्यम से इसको लेकर ज्ञापन सौंपा गया था तो चयन बोर्ड ने 10 दिन का समय दिया था, अब वो पूरा हो चुका है। आज आप सभी के सामने संडे है और कल की तारीख में मतलब कि मंडे में अभ्यर्थियों के माध्यम से चयन बोर्ड से जानकारी मांगी जाएगी कि उन्होंने इस मुद्दे को लेकर क्या फैसला लिया है, क्या वो TGT PGT एग्जाम करवाने वाले हैं या फिर दोबारा से पोर्टल खोलकर पदों की संख्या को बढ़ाने वाले हैं। इन दोनों को लेकर तो फैसला आपको कल देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि कल की तारीख में अभ्यर्थियों के माध्यम से TGT PGT exam date को लेकर जानकारी मांगी जाएगी कि TGT PGT परीक्षा के संबंध में आपका क्या फैसला है। लेकिन उससे पहले अगर बात की जाए, एक और छात्र संगठन के माध्यम से एक बड़ा ऐलान कर दिया गया है और बड़ा ऐलान आप सभी को देखने के लिए मिलता है। आप सभी के सामने समाचार पत्रों के अंदर जानकारी लिखी हुई है, चयन बोर्ड पे होगा बड़ा आंदोलन। नीचे लिखा हुआ है, प्रतियोगी छात्र प्रतिनिधि मंडल के माध्यम से बताया जाता है कि 20 दिसंबर के बाद में प्रतियोगी छात्र चयन बोर्ड पे एक बड़ा आंदोलन करेंगे। जल्द से जल्द परीक्षा की तारीख भी यहाँ से जो घोषित करवाने के लिए और आंदोलन की जो तिथि है वो घोषित की जाएगी। नीचे लिखा हुआ है कि चयन बोर्ड के गठन न होने से अब तक ये परीक्षा फरवरी में होने की संभावना जताई जा रही थी, लेकिन अभी तक चयन बोर्ड का गठन नहीं हुआ, तो ये परीक्षा फरवरी में हो पाना भी संभव दिखाई नहीं दे रहा है, जिससे कहीं ना कहीं अभ्यर्थी काफ़ी ज़्यादा आहत हैं, क्योंकि अभ्यर्थियों को उम्मीद थी कि अप्रैल में नोटिफिकेशन जारी हुआ है तो सबसे लास्ट में फरवरी या मार्च तक आपकी परीक्षा हो जाती, लेकिन धीरे धीरे करके सिर्फ समय निकल रहा है, परीक्षा को लेकर कोई भी अनाउंसमेंट नहीं की गई है। तो इसी को लेकर 20 तारीख के बाद TGT PGT को लेकर आंदोलन करने की तैयारियां की जा रही हैं, क्योंकि अब ये परीक्षा फरवरी में होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा कम है। दिसंबर निकलता जा रहा है, जनवरी आ जाएगा तो फरवरी में परीक्षा कराना इतना आसान नहीं होगा। इसी को लेकर अभ्यर्थियों के माध्यम से एक मुलाकात भी की जाएगी, मतलब कल वार्ता की जाएगी और 20 तारीख के बाद आंदोलन भी देखने के लिए मिलेगा। अब देखना यह होगा कि चयन बोर्ड पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है।
बात कर लेते हैं LT GRADE और GIC प्रवक्ता वाले छात्रों के लिए बड़ी राहत की खबर के बारे में, जिसको हम कह सकते हैं खुशखबरी भी है, क्योंकि अगर आप किसी भर्ती की प्रिपरेशन करते हैं, उसकी परीक्षा देते हैं, फिर उसके बाद आप चयनित होते हैं, चयनित होने के बाद बहुत सारी आप सभी को प्रक्रियाएं देखने के लिए मिलती है, इंतजार करना पड़ता है, कोर्ट भी जाना पड़ता है। लेकिन अगर इन सब के बाद में आपको एक चीज़ मिल जाए और वो होती है नौकरी, तो ये सारे के सारे जो आप सभी की तपस्या है उसका आपको परिणाम मिल जाता है। और वही आज आप सभी को मिलने वाला है, मतलब सभी को तो नहीं, जो कि यहाँ पे चयनित हुए हैं उन सभी को, लेकिन उम्मीद है कि आप सभी को भी जल्द मिलेगा। तेरह सौ पचानवे सहायक अध्यापक और प्रवक्ताओं के पदों के लिए यहाँ से जो कहीं ना कहीं नियुक्ति की जाएगी, उन सभी को नियुक्ति पत्र रविवार मतलब कि आज की तारीख में दिए जाएंगे। इनमें पंद्रह जिलाओं के अभ्यर्थी लोक भवन के अंदर सभागार में नियुक्ति पत्र दिए जाएंगे। वहीं बाकी सभी को अगर बात की जाए उनके गृह जनपद में जनप्रतिनिधियों के माध्यम से नियुक्ति पत्र वितरित किए जाएंगे। महानिदेशक स्कूली शिक्षा विजय किरण आनंद के अनुसार लोक भवन में सुबह ग्यारह बजे से होने वाले समारोह में अंबेडकर नगर और भी तमाम अलग अलग जो जिलों के अभ्यर्थी होंगे उनको शामिल किया जाएगा। LT GRADE और GIC प्रवक्ता के तेरह सौ पचानवे अभ्यर्थियों को जो चयनित हुए हैं उनको नियुक्ति पत्र आज मिलने वाले हैं सीएम योगी के माध्यम से। चलिए बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश के अंदर सतासी हज़ार प्राथमिक और छियालीस हज़ार जूनियर शिक्षकों के खाली पदों के बारे में। देखकर हैरानी होती है कि उत्तर प्रदेश के अंदर जहां पे बीएड बीटीसी प्लस टीईटी पास करने वाले अभ्यर्थियों की संख्या 21 लाख से ज़्यादा है, और अगर इसका सर्वे करवाया जाए तो हो सकता है कि ये आंकड़ा और भी ऊपर चला जाए। इतनी बड़ी संख्या के अंदर आपके पास बीएड बीटीसी होकर बेरोजगार बैठे हुए हैं, तो वहीं दूसरी तरफ हज़ारों की संख्या में पद यहाँ पे खाली पड़े हुए हैं। और इसको लेकर सरकार कभी विधानसभा में जानकारी देती है तो कभी पीएबी की बैठक में जानकारी देती है, तो कभी-कभी समाचार पत्रों के अंदर भी आप सभी को इस प्रकार की जानकारियाँ देखने के लिए मिलती रहती हैं। उसी को लेकर अगर बात की जाए प्रधान अध्यापकों के खाली पदों के बारे में, तो यहाँ पे आपको जानकारी देखने के लिए मिल जाएगी शिक्षकों को लेकर कि प्रधान अध्यापकों के खाली पदों के लिए इंचार्ज के सहारे चल रहे पचास परसेंट से ज़्यादा स्कूल। लिखा हुआ है कि प्रदेश के सात साल से कोई भी बेसिक शिक्षा स्कूलों के अंदर प्रमोशन देखने के लिए नहीं मिले हैं, जिसके चलते यहाँ पे इतनी बड़ी संख्या में पद खाली हैं। यूपी की अगर बात की जाए, आधे से ज़्यादा परिषदीय प्राइमरी स्कूल, अपर प्राइमरी विद्यालय इंचार्ज संभालते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे प्रधान अध्यापक नहीं है। अब प्रधान अध्यापक आएंगे कहाँ से, तो आपको पता है कि प्रमोशन किया जाता है। किसका प्रमोशन होता है वो आप सभी को यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा कि जो परिषदीय स्कूल में पहली भर्ती में प्राइमरी शिक्षक पद पे होती है, उसके बाद दो स्तर में प्रमोशन देखने के लिए मिलते हैं। पहला, बेसिक शिक्षा परिषद के स्कूलों में सहायक अध्यापक की भर्ती के लिए जो करवाई जाती है उसको प्राइमरी में स्कूल में तैनाती मिल जाती है। पहला प्रमोशन उनका जो होता है वो यहाँ पे देखने के लिए मिलता है प्राइमरी स्कूल के प्रधानाध्यापक या फिर अपर प्राइमरी स्कूल के सहायक अध्यापक। मैं आपको और आसान भाषा में समझाता हूँ कि अगर आप पीआरटी के शिक्षक बन जाते हैं तो आपका जो पहला प्रमोशन होगा, या तो आप पीआरटी के प्रधानाध्यापक बनेंगे या फिर आप सभी पीआरटी मतलब उच्च प्राथमिक की बात कर रहे हैं, अपर पीआरटी की, तो यहाँ पे आप सभी को सहायक अध्यापक बनाया जाएगा। ये पहला प्रमोशन हो जाता है।
दूसरा प्रमोशन क्या होता है उसके बारे में लिखा हुआ है। उसके बाद प्राइमरी स्कूलों के प्रधान अध्यापक या फिर अपर प्राइमरी स्कूलों के अध्यापक का प्रमोशन अपर प्राइमरी के प्रधान अध्यापक के पद पर किया जाता है। ऐसे में लगातार रिटायरमेंट तो होते हुए दिखाई दे रहे हैं, चाहे वो शिक्षकों के हों या फिर प्रधान अध्यापकों के, लेकिन जो खाली पद हैं उन पर ना तो प्रमोशन हो रहा है। अगर इन पर प्रमोशन हो जाए तो आने वाले समय के अंदर प्राइमरी शिक्षक भर्ती के अंदर पदों की संख्या और बढ़ जाएगी। प्रदेश के अंदर सतासी हज़ार प्राइमरी और छियालीस हज़ार अपर प्राइमरी स्कूल हैं। इनमें से आधे से ज़्यादा स्कूलों में प्रधान अध्यापक नहीं है। जो सीनियर शिक्षक होता है उसी को यहाँ पे इंचार्ज बना दिया जाता है और उसी के आधार पर विद्यालय चलते हुए दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे एनबीटी का नज़रिया भी लिखा हुआ है कि जल्द से जल्द इन खाली पदों को भरा जाए जिससे कि बेरोजगारों को नौकरी मिल सके, तो वहीं दूसरी तरफ जो शिक्षकों के पद खाली होते हैं उन पदों पर भर्ती का विज्ञापन निकल सके। क्योंकि सरकार के पास बड़ी संख्या में बेरोजगारों की फौज खड़ी हुई है, बीएड, बीटीसी, बीएलएड या फिर जेबीटी, टीईटी करके, लेकिन सरकार भर्ती को करने के बजाय इधर उधर की बातों पर ध्यान देती है। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश के अधिकारियों के बारे में। उत्तर प्रदेश के अधिकारी अंग्रेजी नहीं समझ पाते हैं, ऐसा कहना है कोर्ट का। पूरा ना पढ़कर मैं आप सभी को बता दूं, लिखा हुआ है कि प्रदेश के अधिकारी नहीं समझ पाते हैं साधारण अंग्रेजी के कोर्ट के आदेश, मतलब कोर्ट के द्वारा जारी किए जाने वाले आदेश को अधिकारी नहीं समझ पाते हैं। हाईकोर्ट इलाहाबाद के माध्यम से कहा गया कि जो राज्य के अधिकारी वो साधारण अंग्रेजी भाषा में भी कोर्ट के आदेश को नहीं समझ पाते हैं। एसपी शाहजहांपुर से कई मुद्दों पर व्यक्तिगत हल्फनामा मांगा गया, किंतु बिना कोई कारण स्पष्ट किए एसपी ने हल्फनामा क्यों नहीं दिया। मामला यह है कि कई बार अधिकारियों को बहुत सारे आदेश कोर्ट के माध्यम से दिए जाते हैं। अब वो अंग्रेजी समझते हैं कि नहीं, ये तो कोर्ट की टिप्पणी है, लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा कि उन आदेशों को लेकर कहीं ना कहीं उनके माध्यम से लापरवाही जताई जाती है और वो कोर्ट के अंदर जवाब दाखिल नहीं करते हैं। इसी वजह से बहुत सारे ऐसे अधिकारी अलग-अलग विभागों के अंदर देखने के लिए मिलते हैं। उसी के आधार पर कोर्ट के माध्यम से तंज कसते हुए उन्होंने कहा है कि या तो हमारे वो आदेश को नहीं समझ पाते और अगर वो आदेश को समझते हैं तो जवाब क्यों नहीं देते। बात कर लेते हैं सत्रह सौ साठ पदों पर नई भर्ती को लेकर। सत्रह सौ साठ पदों पर एक भर्ती को लेकर विज्ञापन और यहाँ से जारी किया गया। उम्र सीमा अठारह से लेकर चालीस वर्ष देखने के लिए मिलती है। आवेदन करने के लिए पात्रताएं यहाँ पे लिखी हुई हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारी जानकारी आपको देखने के लिए मिलेगी चयन प्रक्रिया के बारे में, आवेदन को लेकर। इसके साथ ही नीचे आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगी ऑफिशियल वेबसाइट, जिस पर जाकर आप सभी आवेदन कर सकते हैं। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care, tata, bye bye, thank you, thank you for watching this video.